Hello traders and welcome back to the video. तो इस वीडियो में हम बात करेंगे चार इंट्राडे स्टॉक्स के बारे में जो आप कल के सेशन में ट्रेड कर सकते हो और इन सभी के पीछे का लॉजिक और एनालिसिस पूरा हम डिटेल में कवर करने वाले हैं। तो ट्रेडर्स, मैं आपको चार इंट्राडे स्टॉक्स प्रोवाइड करूंगा और इन सभी के पीछे का क्या एनालिसिस है, क्या लॉजिक है, ये सब हम डिटेल में देखने वाले हैं और किस stock में आप किस पॉइंट पे एंट्री ले सकते हो, क्या स्टॉप लॉस रहेगा, क्या टारगेट रहेगा, ये सब हम इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। तो ट्रेडर्स आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। फर्स्ट इंट्राडे स्टॉक जो आप कल के सेशन में ट्रेड कर सकते हो that is Hero MotoCorp. और हीरो मोटोकॉर्प में हमारा क्या एनालिसिस है, हम इसको कैसे ट्रेड कर सकते हैं कल के सेशन में और कैसे हम इसमें प्रॉफिट्स बना सकते हैं अपने लिए। तो आइए समझने की कोशिश करते हैं चार्ट्स के ऊपर। गाइज आ जाओ, यहाँ पे आप हीरो मोटोकॉर्प का यहाँ पे आप चार्ट देख सकते हो। एक बहुत अच्छा यहाँ पे फॉर्मेशन बन रहा है हमारा असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न, जो हमारा एक पैटर्न बन रहा है चार्ट्स के ऊपर और इस stock के अंदर असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न ये क्रिएट कर रहा है। और जो इसका आज का क्लोजिंग है, आज, आज का जो क्लोजिंग है एक ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा था, कंटिन्यूसली एक ट्रेंड लाइन को फॉलो, फॉलो कर रहा था और उसका आज ब्रेकआउट भी हमें देखने को मिल गया है। आप मैं आप, अब मैं आपको बताता हूँ, यहाँ से, यहाँ से इस ट्रेंड लाइन को आप देख सकते हो, यहाँ से फॉलो कर रहा है ये। फर्स्ट टाइम यहाँ पे, यहाँ पे सपोर्ट लिया इसने, सेकंड टाइम सपोर्ट लिया, third time and fourth time and fifth time इसने एक ब्रेकआउट दे दिया है हमें। तो मल्टीपल टाइम्स इसको टेस्ट कर लिया था और फाइनली यहाँ पे हमें ब्रेकआउट देखने को मिल गया है। तो अगर यहाँ से कल stock फॉल करता है तो आप इसको बाय, सेल कर सकते हो, सॉरी गाइस, सेल कर सकते हो यहाँ से टू सिक्स टू एट पे। एंड जो हमारे टारगेट यहाँ पे रहेंगे, फर्स्ट टारगेट हमारा रहेगा टू सिक्स टू थ्री का एंड सेकंड टारगेट रहेगा हमारा टू सिक्स टू ज़ीरो का रहेगा। और गाइज मैं आपको बता दूं, अगर यहाँ से फॉल करता है कंटिन्यूसली यहाँ से हमें छब्बीस सौ तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं इस stock के अंदर, ठीक है। तो ये था हमारा फर्स्ट इंट्राडे स्टॉक जो आप कल के सेशन में ट्रेड कर सकते हो। सेकंड इंट्राडे स्टॉक की बात करूंगा इस that is power grid. Power grid में हमारा क्या एनालिसिस, आइए थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। गाइज यहाँ पे जो हमारा पावर ग्रिड का stock है, इसमें आप कंटिन्यूसली एक जो मैंने एक अपसाइड में आप देख सकते हो, यहाँ पे मैं एक मिनट गाइज, यहाँ पे आप देख सकते हो इस ट्रेंड लाइन जो अपसाइड में मैंने एक लेके रखा हुआ है, कंटिन्यूसली इस ट्रेंड लाइन में रेजिस्टेंस फेस कर रहा है कंटिन्यूसली stock. फर्स्ट टाइम यहाँ पे रजिस्ट करता है, सेकंड टाइम यहाँ पे रजिस्ट करता है, ठीक है, and third time, fourth, fifth, sixth and several times यहाँ पे रजिस्ट कर चुका है। तो अगर कल stock, यहाँ पे आप stock देख सकते हो, एक फ्लैग क्रिएट करके रखा हुआ है stock ने। तो अगर कल यहाँ से इस फ्लैग, ये जो फ्लैग है, अगर इसको ब्रेकआउट मिलता है इस ट्रेंड लाइन, ये जो रजिस्ट कर रहा है अपसाइड में, इस रजिस्टेंस का अगर हमें कल ब्रेकआउट देखने को मिलता है तो आप इसको बाय कर सकते हो दो सौ तीस के लेवल पे। एंड फर्स्ट टारगेट हमारा रहेगा दो सौ तैंतीस एंड दो सौ पैंतीस का हमारा सेकंड टारगेट रहेगा। हम इसमें एस एल लगाएंगे गाइज यहाँ से इस, इस पॉइंट का, ये जो फ्लैग जो बन रहा है हमारा, इस पॉइंट का हम नीचे का स्टॉप लॉस लगाएंगे तो हमारा रहेगा दो सौ छब्बीस पच्चीस, ये हमारे स्टॉप लॉस रहेंगे, ठीक है। तो छब्बीस या पच्चीस आप लगा सकते हो यहाँ से इस stock के अंदर स्टॉप लॉस। तो ये था हमारा सेकंड इंटर stock जो आप कल के सेशन में ट्रेड कर सकते हो। थर्ड इंटर stock रहने वाला हमारा that is U P L. U P L में हमारा क्या एनालिसिस, आइए थोड़ा समझते हैं चार्ट्स पे गाइज। तो गाइज हमारे यहाँ पे एक जो हमारा एक पैटर्न यहाँ पे क्रिएट हो रहा है इस यूपीएल stock के अंदर, that is falling wedge pattern. तो गाइज यहाँ पे इस stock के अंदर होता क्या है, एक कंटिन्यूसली एक फॉल करता है एंड यहाँ पे एक चैनल बनाता है और फिर अप साइड में ये जो रेजिस्टेंस पॉइंट है इसको ब्रेक करता है, ठीक है। यही होता है फॉलिंग वेज पैटर्न के अंदर। तो गाइज अगर हम इसको फॉलो करते हैं, इसका जो फॉर्मेशन है इसको फॉलो करते हैं, तो यहाँ पे जो इसका आज का क्लोजिंग है रेजिस्टेंस के आसपास दिया हुआ है इसने, ठीक है, रेजिस्टेंस के पास में ही दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ से अगर इसको बाइंग के लिए, बाइंग साइड के लिए देता हूँ मैं गाइस, तो आप इसको बाय कर सकते हो। अगर इस रेजिस्टेंस पॉइंट का ब्रेकआउट हमें कल देखने को मिलता है, जो कि हमारा ये रेजिस्टेंस पॉइंट है, कंटिन्यूसली आप देख सकते हो फर्स्ट टाइम यहाँ पे रजिस्ट करता है और बहुत अच्छा हमें फॉल देखने को मिलता है और फिर उसके बाद एक हमें अप साइड का मूव देखने को मिलता है बहुत अच्छा, बट यहाँ से रजिस्ट करता है फिर से अगेन, यहाँ से फर्स्ट टाइम यहाँ पे करता है, सेकंड टाइम यहाँ पे और third time, fourth time, fifth time. तो आप यहाँ पे मल्टीपल टाइम्स इसको टेस्ट कर चुका है रेजिस्टेंस पॉइंट को। तो अगर कल फाइनली अगर इसका ब्रेकआउट हमें देखने को मिलता है तो हम इसको बाय कर सकते हो सेवन नाइन नाइन के ऊपर एंड जो हमारे टारगेट रहेंगे आठ सौ चार एंड आठ सौ छः के रहेंगे। एस एल हमारे लगा इसमें रहेगा गाइज, एस एल हमारा रहेगा सात सौ चौरानवे का, ठीक है, सेवन नाइन फोर का हमारा एस एल रहेगा। तो ये था हमारा थर्ड इंटरेस्ट stock जो आप कल के सेशन में ट्रेड कर सकते हो, बहुत अच्छे प्रॉफिट्स कर सकते हो। फोर्थ इंटरेस्ट stock रहने वाले हमारा that is Mahindra and Mahindra. Mahindra and Mahindra में हमारा क्या एनालिसिस, आइए थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं, जल्दी से समझने की कोशिश करेंगे गाइस, थोड़ा सा टाइम मेरे पास भी कम है, थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे जल्दी से। गाइस यहाँ पे महिंद्रा एंड महिंद्रा में हमें बहुत कंटिन्यूसली एक बहुत अच्छा अप मूव देखने को मिल रहा है और यहाँ से जो आज का सेशन में हमें एक साइडवेज कंसीडर कर सकते हैं आप इस stock को, ठीक है। इसने बहुत अच्छा फर्स्ट हाफ में इसने बहुत अच्छा एक हमें यहाँ पे बहुत ट्रेंड में हमें देखने को मिला stock और उसके बाद कंटिन्यूसली एक यहाँ पे बैज, यहाँ पे फ्लैग जैसा आप बोल सकते हो उसको, बट यहाँ पे एक इसको आप साइडवेज कंसीडर कर सकते हो। जो उसका सपोर्ट पॉइंट था जो कि ये था हमारा नौ सौ बतालीस का लेवल, ठीक है। ये जो हमारा नौ सौ बतालीस का लेवल है, नाइन फोर टू का लेवल है, ये हमारा एक सपोर्ट की तरह काम करेगा इस stock के अंदर। और कंटिन्यूसली आप देख सकते हो इस stock के अंदर कंटिन्यूसली यही पॉइंट एक सपोर्ट की तरह निकल के आ रहा है। तो अगर कल इसका ब्रेकआउट हमें देखने को मिलता है, ठीक है, ब्रेकआउट हमें देखने को मिलता है तो हम आप इसको सेल कर सकते हो नाइन फोर ज़ीरो पे एंड जो हमारे टारगेट रहेंगे nine three five and nine three two का हमारा सेकंड टारगेट रहेगा। और जो इसमें ऐसा लगेगा गाइस, यहाँ पे फोर, यहाँ पे इसको सही कर लेना गाइस अपने उसमें, ठीक है। अगर आप इसको नोट करते हो तो आप इसको सही कर सकते हो। यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो चुका है मेरे मेरे से, तो यहाँ पे फोर की जगह आप सिर्फ नाइन लगा देना, नाइन फोर सिक्स यहाँ पे हमारा एस एल रहेगा। और अगर बाइंग साइड की गाइस बात करूँ तो यहाँ से अगर बाउंस करता है, बाउंस बैक करता है यहाँ से, तो आप इसको बाय भी कर सकते हो। नाइन फाइव ज़ीरो पे आप इसको बाय कर सकते हो। टारगेट हमारा रहेगा nine five six and nine five eight का हमारा सेकंड टारगेट रहेगा। हम इसमें एस एल लगाएंगे गाइस, यहाँ पे एस एल इस, इस पॉइंट का लगाएंगे तो एस एल हमारा रहेगा नाइन फोर फोर का। तो ये थे हमारे चार इंटरडे स्टॉक जो आप कल के सेशन में ट्रेड कर सकते हो और अच्छे प्रॉफिट्स अर्न कर सकते हो। तो गाइज़ अगर हमारे एनालिसिस आपको अच्छे लगते हो तो आप वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो एंड गाइज़ कमेंट्स भी कर दिया करो, थोड़ा मोटिवेट हो जाते हैं हम भी आपके लिए वीडियो बनाने के लिए। और जिसको गाइज़ हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है डेफिनेटली वहाँ पे कर सकता है। Bank Nifty से रिलेटेड मैं वहाँ पे एनालिसिस डालता रहता हूँ लाइव ट्रेडिंग के, ठीक है। तो अभी थोड़ा सा बिजी चल रहा हूँ इसलिए थोड़ा सा शेड्यूल इधर उधर हो, हो गया है, बट अभी पंद्रह बीस दिन रुको गाइस, उसके बाद कंटिन्यूसली आपको चैनल के ऊपर भी वीडियोस देखने को मिलेंगी एंड मैं वहाँ पे टेलीग्राम चैनल पे भी कंटिन्यूसली एक्टिव रहूँगा। तो गाइज़ ये था फोर्थ इंटरेस्ट स्टॉक जो आप कल के सेशन में ट्रेड कर सकते हो। तो चलिए गाइज़ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.